और ब्रिक्स समेलन में सुक्षप्रधानोंती नरेन मोदी बोल रहे हैं ये सब वाच्वली हो रहा ये आपको लिए चलते हैं हमारी के समय में भी ब्रिक्स अपनी गती को बरकरार रख पाया है अपनी बात आगे रखने से पहले मैं प्रस्रिणेंट रामा फोसा को जन्म दिवन्ष की शुबकामनाय देता हूँ एक्सलेंसीज इस साल के समीट का थीम ब्रिक्स पार्टनर्शिप प्र ग्लोबल स्टेबिलिटी शेर्ड सिकुरिटी एंड इनोवेटिव ग्रोथ प्रासंगिक तो है ही किन्तु दूर दर्शी भी है विश्व में महत्वपूर्ट जीयो स्ट्रेडिजिक बडलाव आ रहे हैं जिनका प्रभा स्टेबिलिटी, सिकुरिटी और ग्रोथ पर पढ़ना और पढ़ता रहेगा और इन तीनों क्षेत्रों में ब्रिस्की भूमी का एहम होगी एक्सलेंसीज इस वर्श दूसरे विश्व युद्ध की पचतरवी वर्श गांट पर हम बीर गती पाये सैनिकों को स्रधांजली देते हैं भारत से भी 2.5 मिलियन से अधिक बीर इस युद्ध में युरोप, आफरीका और साउथ इस एशिया जैसे कई फ्रंट्स पर सक्रियत है इस वर्श उनाइटेड नेशन्स की स्थापना की पचतरवी वर्श गांट भी है युएन के एक संस्थापक सदस्थ के रूप में भारत मल्टी लेटरिलिजम का द्रट समल्थक रहा है भारतिय संस्कृति में भी पूरे विश्व को एक परिवार की तरह माना गया है संस्ता का समर्थन स्वाभाविक था युएन के मुल्यों के प्रती हमारा कमिट्मेंट अडिक रहा है पीस कीपिंग ऑप्रेशन्स में सबसे अधीक वीर सैनीक भारत नहीं खोये है किन्तु आज मल्टी लेटरल सिस्टीम एक संकट के दौर से गुजर रहा है ग्लोबल गवर्नस के समस्तानों की क्रेडिबिलिटी और इफेक्टिवनेस दोनों पर ही सवाल उठ रहे है इसका प्रमुक कारण यह है कि इनमें समय के साथ उचीत बढ़लाव नहीं आया यह अभी भी पचरतर साल पुराने विश्व की मानसिक्ता और वास्विक्ता पर आधारित है भारत का मानना है कि विएन सिकुरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स बहुत ही अनिवार्य है इस विशे पर हमें अपने ब्रिक्स पार्टनर्स के समर्थन की अपेक्षा है UN के अतिरिक्त कई अन्य अंतराष्ट्य संस्ताय भी वर्तबान वास्तिविक्ताओं के अनुसार काम नहीं कर रहे हैं WTO, IMF, WHO जैसे institutions में भी सुधार होना चाहिए Excellencies, आतंगवाद आज विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या है हमें ये सुनिशित करना होगा कि आतंगवादियों को समर्थन और सहायता देने वाले देशों को भी दोशी ठहराए जाए और इस समस्या का संगठित तरीके से मुकाबला किया जाए हमें खुशी है कि रूश की अध्रिक्स्ता के दोरा ब्रिक्स काउंटर टरुरिजम स्ट्रेजी को अंतिम दूप रूप दे दिया गया है यह एक महत्वपूर उपलब्दी है और भारत इस कारे को अपनी अध्रिक्स्ता के दोरान और आगे बढ़ाएगा एक्सलेंसी कोविड के बाद की वैस्विक रिकवरी में ब्रिक्स एकोनोमिज की एहम भूमिका होगी हमारे बीच विश्वकी 42% 42% से अधिक आबादी बस्ती है और हमारे देश ग्लोबल एकोनोमिके मुख्य एंजिन जोंसे है ब्रिक्स देशों के बीच आपसी व्यापार बढ़ाने का बहुत स्कोब है हमारे आपसी संस्ताय और सिस्टिम्स जैसे ब्रिक्स इंटर बैक को इंटर बैक कोपरेशन मेकानिजम न्यू डेवलोप्मेंट बैक कंटिजन रिजर्व अरेजमेंट और कस्टम्स कोपरेशन आदी भी 20 वीक रिकवरी में हमारे योगदान को इफेक्टिव बना सकते हैं भारत में हमने आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट एक व्यापक रिफार्म प्रोसेश शुरू किया है यह कैंपेन इस विशे पर अधारित है कि एक सेल्फ रिलाइंट और रेजिलियन भारत पोस्कोवीड अर्थेववस्ता के लिए फोर्स मल्टिप्रायर हो सकता है और ग्लोबल वेल्यू चेंज में एक मजबूत योगदान दे सकता है इसका उधारण हमने कोवीड के दोरान भी रेखा जब भारतिये फार्मा उद्योग की छमता के कारण हम 150 से अधिक देशों को आवशक दवाईयां भेज पाएं जैसा मैंने पहले भी कहा है हमारी वेक्सिन उत्वादन और डिलिवरिक शमता भी इस तरह मानवता के हीत में काम आएगी भारत और दक्षिन अफरिकाने कोविड नाइटीन वेक्सिन उप्चार तता जाँच समंदी इंटलेक्टिली प्रोपर्टी एग्रिमेंट्स में छूट दये जाने का प्रस्ताव रखा है हमें आशा है कि ब्रिक्स के अन्य देश भी इसका समर्थन करेंगे अपनी ब्रिक्स अध्रिक्सता के दोरान भारत डिजिटल हेल्थ और ट्रेडिशनल मेडिसिन में ब्रिक्स सहयोग बढ़ाने पर कारे करेगा इस मुश्किल वर्स में भी रुसी अध्रिक्सता में पीपल टू पीपल रिस्तों को बढ़ाने के लिए कई इनिशेटिव लिए गए जैसे की ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल और युवा वेग्यानिकों और युवा राजनरिकों की बैठक हैं इसके लिए मैं राश्पति पुतीन का हार्दिक अभिनदन करता हूँ एक्सलेंसीच 2021 में ब्रिक्स के 15 वर्ष पूरे हो जाएंगे पिछले सालों में हमारे बीच लिए गए विबिन निर्णों का मुल्यांकन करने के लिए हमारे शेर्पा एक रिपोर्ट बना सकते हैं 2021 में अपने अज़्ज़ता के दौरा हम ब्रिक्स के तीनों स्तंभों में इंट्रा ब्रिक्स सयोग को मजबूत करने का प्रैतन करेंगे हम इंट्रा ब्रिक्स एक जुर्टा को बढ़ाने और इस उद्देश के लिए ठोज संस्तागत फ्रेमबर डेवलप करने का प्रयास करेंगे मैं फिर एक बार राश्प्रति पूतिन के सभी प्रयासों का अभिनंदन करते हुए मेरी बात को समाप्त करता हूँ धन्यवाद तो बारवे ब्रिक्स देशों के समयलन में प्रधानमंद्री वर्चुली एड्रिस कर रहे थे उन्होंने बिना लाम मिलिए पाकिस्तान पर निशाना साधा उन्होंने खा कि आतंकवाद के मददगार देशों को दोशी ठहराया जाना बहुत जरूरी है और ब्रिक्स देशों को ग्लोबल एकाउनमी के लिए बड़ा इंजन उन्होंने बताया आतंगवाद पर बात कि उन्होंने का है आतंगवाद पूरी दुनिया के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम सबसे बड़ी समस्या है UNSC में सुधार बहुत जरूरी है डेट सो मुलकों को भारत ने दवाई भेजी है ये बात भी परदान मंतुरी ने जोर के साथ कही बारवे ब्रिक्स अमिलन में और आगे बढ़ते हैं कि आपको नाकला और कान की समस्या है